Friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए diwali special बहुत ही स्वादिष्ट सी मिठाई की रेसिपी लेके आई हूँ। आपको देख के ही लग रहा होगा कितना स्वादिष्ट है ये। आपको देखते से मुँह में पानी आ रहा होगा। तो आप प्लीज़ ये मेरे चैनल को लाइक कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग रेसिपियों का वीडियो आपको सबसे पहले मिलता रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं यहाँ पे एक प्लेट ले लेती हूँ। ये मैंने 250 ग्राम पनीर ले लिया है। ये फ्रेश पनीर है। इसको हम कद्दूकस कर लेंगे। हमने बारीक वाला एक कद्दूकस लिया है, इससे हम इसको कद्दूकस कर लेंगे। देखिए, बहुत ही आसानी से सारा पनीर कद्दूकस हो जाता है। ये देखिए, मैंने सारा पनीर कद्दूकस कर लिया है। फ्रेंड्स, ये मिठाई बहुत ही स्वादिष्ट और झटपट से बनके तैयार हो जाएगी। ये देखिए, सारा पनीर कद्दूकस हो गया है हमारा। <clears throat> देखिए, कितने अच्छे लच्छे बनके तैयार हुए हैं। तो चलिए हम एक कढ़ाई लेंगे और हम इस पर अपने कद्दूकस करे हुए सारे पनीर डाल देंगे। फ्रेंड्स, अभी हम गैस पे नहीं चढ़ाएँगे, सारा प्रोसेस हमको पहले नीचे ही करना है। अब मैं इस पर आधी कटोरी से थोड़ी सी ज़्यादा पिसी हुई शक्कर ऐड कर रही हूँ। ये भी सारा हम इसी में डाल देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। अब हम गैस की साइड चलेंगे। तो चलिए गैस ऑन कर देते हैं। ये देखिए, हमने सारी कढ़ाई में रख दिया है, गैस ऑन कर दिया है और मीडियम लो फ्लेम पे ही हम सारा प्रोसेस करेंगे। अब हम इसको लगातार चलाएँगे और इसको मिक्स करेंगे। देखिए, लगातार चलाते हुए हम इसको मिक्स करेंगे। बहुत ही आसानी से सारा मैटर मिक्स हो जाता है और बिल्कुल स्मूथ सा पेस्ट बन के तैयार हो जाएगा ये। ये देखिए, कितनी आसानी से ये मिक्स हो रहा है। अब मैं इसमें वन फोर्थ कटोरी ये मिल्क पाउडर है, ये ऐड करूँगी। आप कोई से ब्रांड का मिल्क पाउडर ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने मिल्क पाउडर ऐड कर दिया है, मिक्स कर लेंगे। अब सेम वन फोर्थ कटोरी ही मैं यहाँ पे कोकोनट पाउडर ले रही हूँ, ड्राई कोकोनट पाउडर है, इसको भी ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स, अगर आपका बैटर थोड़ा पतला या गाढ़ा हो जाए उस हिसाब से आप इसको मेंटेन कर सकते हैं। अगर आपका बैटर थोड़ा पतला हो जाए तो आप इसमें थोड़ा सा कोकोनट पाउडर और ऐड कर सकते हैं। ये देखिए, मैंने मिक्स कर दिया है ये सब। इसको बस लगातार चलाते हुए हमको एक डो बनने तक इसको सेकना है। गैस का फ्लेम मीडियम लो ही रखना है। देखिए, हमने ठंडा करने के लिए इसको प्लेट में निकाल दिया है। अभी हम इसको पहले ठंडा कर लेते हैं, फिर हम इसको दो पार्ट में डिवाइड करके इसकी मिठाई बनाएंगे। ये थोड़ा सा ठंडा हो गया है, तो चलिए हम इसको दो पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं।
आधा आधा कर लेंगे इसको, या चाहे तो आप एक पार्ट कम, एक पार्ट ज़्यादा भी कर सकते हैं। ये देखिए, <clears throat> मैंने इसके दो पार्ट कर लिए हैं। तो चलिए अब इसको हम कलरिंग करते हैं पहले। यहाँ पे मैंने दो से तीन पिंच रेड फ़ूड कलर ले लिया है और आधे चम्मच के करीब एक घी ऐड करा है। हम पहले घी में मैश कर लेंगे ये कलर को ताकि ये बिल्कुल स्मूथ सा कलर बन जाए। फिर हम अपने बैटर में इसको यूज करेंगे। ये देखिए, इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। इससे क्या हमारी बैटर में थोड़ी सी घी की भी चिकनाहट आ जाएगी और साइन अच्छी आ जाएगी और हमारा कलर भी अच्छे से मिक्स हो जाएगा। अच्छे से सारे बैटर में हमारा रेड कलर ऐड कर लेंगे। ये देखिए, हमने सारे रेड कलर को मिक्स कर लिया है और इसको अब साइड में रख देंगे हम। दूसरा कलर लेंगे, हम इसमें ग्रीन कलर ऐड करेंगे। सेम प्रोसेस से इसको भी बनाएँगे। फ्रेंड्स, आप अपनी मिठाई आपके कलर के मुताबिक बना सकते हैं। आप चाहें तो सिंगल कलर में बनाइए या डबल कलर में, ट्रिपल कलर में, या चाहें तो बिना कलर के भी बना सकते हैं। यहाँ पे दिवाली का ओकेजन है, थोड़ा कलरफुल मिठाई ज़्यादा अच्छी लगती है, इसलिए मैं इसको कलरफुल बना रही हूँ। देखिए फ्रेंड्स, सेम प्रोसेस से इसको भी मिक्स कर लेंगे हम। इसको अच्छे से मिक्स करके ग्रीन कलर का हम बैटर तैयार कर लेंगे। ये सॉरी डो तैयार हो जाएगा ये हमारा। ये देखिए, ग्रीन कलर का हमारा ये डो पूरा मिक्सचर तैयार हो गया है। तो चलिए फ्रेंड्स, दोनों हमारा तैयार है मिक्सचर। अब हम मिठाई बनाएंगे। पहले एक छोटा सा बाउल एक कलर का लेंगे। फ्रेंड्स, आप कोई सा भी कलर ऊपर नीचे कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने रेड कलर का पहले लिया है। अब हम इसके ऊपर ग्रीन कलर से कोटिंग बनाएंगे। तो ये डबल सेट का हमारा बहुत ही अच्छा सा मिठाई बनके तैयार होएगा। ये देखिए, अब इसको थोड़ा सा बीच में ऐसा करके ऊपर से अपना ये रेड वाला बॉल रख देंगे और ग्रीन से पूरा इसको कवर कर देंगे। ऊपर से थोड़ा और ग्रीन का अपना मटेरियल लेंगे और इसको अच्छे से कवर कर देंगे और एक लड्डू के शेप में इसको बांध लेंगे। ये देखिए फ्रेंड, बहुत ही आसानी से लड्डू बन के तैयार हो जाएगा। ये देखिए कितनी आसानी से हमारा लड्डू बन रहा है। हम अभी इसको पहले लड्डू के शेप में ही बनाएंगे, बाद में हम इसके पीसेस करेंगे। ये देखिए हमारा एक लड्डू तैयार हो गया है। हम सेम इसी प्रोसेस से जितने लड्डू बने उतने बना लेंगे। आप आपके हिसाब से कलर ऊपर नीचे कर सकते हैं। ये देखिए अब हम मैं दूसरा लड्डू बांध देती हूँ। बहुत ही झटपट से रेसिपी बनके तैयार होती है फ्रेंड्स, और इसको बिगड़ने का भी कोई चांस नहीं रहता, क्योंकि ना तो हम इसमें chasani का यूज कर रहे हैं, ना तो हम इसमें कंडेंस मिल्क डाल रहे हैं, ना हम मिल्क सॉरी मिल्क का यूज कर रहे हैं, घंटों मिल्क को जलाने की टेंशन। झटपट से रेसिपी बन जाती है फ्रेंड्स। ये देखिए लड्डू भी फटाफट बन रहे हैं।
फ्रेंड्स, अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आती हो तो प्लीज़ प्रॉपर वीडियो देखिए, कहीं से स्किप मत करिए और पसंद आने के बाद फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और कमेंट करिएगा फ्रेंड्स। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए, मैंने सारे लड्डू बाँध दिए हैं। एक मैंने रेड कलर का भी बना लिया है ताकि आपको पता पड़े कि दोनों मिठाइयाँ देखने में कैसी लगेंगी, इसलिए मैंने दोनों कलर से बना लिया है और इसको फ्रिज में दो घंटे के लिए रख दिया था और ठंडा करके बाहर निकाल लिया है। तो चलिए अब इसी के पीसेस करके देख लेते हैं। फ्रेंड्स, हमको इसको डायरेक्ट नहीं काटना है, पहले इसको एक से दो घंटे के लिए फ्रिज में रख दीजिए ताकि ये सेट हो जाए। देखिए फ्रेंड्स, कितनी स्वादिष्ट मिठाई बनके तैयार हो गई है। ये देखिए, मैं आपको पास से भी दिखा देती हूँ, कितनी अच्छी बढ़िया दिख रही है ना ये मिठाई। तो प्लीज़ इस दिवाली ज़रूर ट्राई करिएगा और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर लीजिएगा ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो का रेसिपी आपके चैनल पे सबसे पहले इसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो देखिए फ्रेंड, कितना स्वादिष्ट और बाज़ार वाली मिठाई घर पे ही कुछ सामान से बनके तैयार हो गया। Thank you.